Electronic Configuration Electronic Configuration का मतलब होता है The filling of electrons in various shells and sub-shells तो हम पढ़ेंगे Rules for Distribution of Electrons in Various Orbitals यानि Sub-shells Orbitals को In Other Words of Sub-shells भी कह सकते हैं तो तेन बन्याली तोर पर फूर्च होते हैं Half-Bow, Half-Bow Principle Polly Exclusion Principle Polly's Exclusion Principle And Moon's Rule तो One by One इनको Discuss कर लेते हैं सबसे पहले Half-Bow Principle Half-Bow Principle तो Half-Bow Principle कहता है कि Energy Levels Are Filled Are Filled in order of their In order of Their Increasing Energy यानि सबसे पहले कम Energy Level वाल ओर्बिटर फिल करेंगे फिर उससे जादे फिर उससे जादे तो उसकी लिए एक ट्रिक मैंने बनाई है S, S, P, S, P, S, D, P, S, D, P, S, F, D, P, and S, F, D, P की नम्रिंग आपने 1 से स्टाट करनी है 1S, 2S, 3S, 4S, 5S, 6S, 7S P की नम्रिंग आपने 2 से स्टार करनी है 2, 3, 4, 5, 6, and 7 D की नम्रिंग आपने 3 से स्टार करनी है तो 3, 4, 5, 6 और F की निम्मरिंग आपने 4 से स्टार्ट करनी है तो यह होजेगा 4F और यह होजेगा 5F तो अब यह energy की increasing order of energy पर orbitals को तरतीब दे दिया गया है सबसे कम energy 1S की है फिर 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D, 4P अब और S है इनकी energy बढ़ रही है तो आफको principle यह ही कहता है सबसे पहले आपने कम energy अवला orbital fill करना है फिर उस से जदा फिर उस से जदा और ऐसे आपने कर दे जाना है बढ़ते हैं second principle की तरफ जो कह है poly exclusion principle poly's exclusion principle अचा पाली exclusion principle सहाँ जेने से पहले आपको एक और बात बता दूं कि S orbital की कोई orientation नहीं होती है spherical होता है spherical होता है यानि ये ऐसे spherical होता है जबकि P orbitals की तीन orientation होती है P X, P Y and P Z को बनाके इसकी तीन orientation होती है यानि ये अगर X axis है ये Y axis है और ये Z axis है तो P orbital 2 के double shape का होता है तो इसका एक dumbbell x-axis पे होगा एक dumbbell y-axis पे और एक dumbbell इसका z-axis पे होगा अब D-sectional जो होता है उसके कोल मिलाके 5 orientations होती है यानि उसके 5 further टबे 1, 2, 3, 4, 5 D-xy, D-y-set, D-z-x D-x-square, y-square and D-z-square इसके बाद F-subshell की total 7 orientations होती है और यह बहुत complicated होते है यह अफसर नहीं बनाया जाता किताबापे बहुत high level की किताबापे बनाया जाता है तो पाली exclusion principle क्या कहता है no two electrons पाली explain principle की statement है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, azimuthal quantum नंबर, spin quantum नंबर और meganetic quantum नंबर तो कैसी भी दो electrons की सारे के सारे quantum numbers सेम नहीं हो सकते अगर उनका principle quantum number सेम है तो azimuthal different होगा और अगर principle azimuthal दोनों सेम है यह अगर मैं आपको बताऊं तो principle quantum number होता है एक एक होता है azimuthal quantum number यह quantum numbers electron का पता बताते हैं तीसरा होता है magnetic quantum number और दोता होता है spin quantum number तो यह चारों के चारों quantum number किसी भी दो electrons के लिए सेम नहीं होते अगर यह तीन सेम है तो चोथा ज़रूर different होगा तो आईए पहली shell के अंदर जो दो electrons है उनके लिए हम उसके उपर हम यह वले रूल apply करके देख लेते हैं तो let's suppose एक atom है helium का यह atom अगर ले लें helium के अंदर दो electrons होते हैं तो इसके electronic configuration हो जाएगी 1s2 यानि 1s के अंदर यहाँ पर दो electrons है तो इन दो electrons के लिए हम बारी बारी यह चारों quantum number देख लेते हैं principal quantum number को represent किया जाता है n से asmethon quantum number को l से represent किया जाता है और spin को s से तो इन दो electrons के लिए यह जो मैंने spin से बनाए हैं यह दो electrons है तो इन दो electrons के लिए यह इसी तरह बे मैं बना सकते हूं तो n की value क्या है इसकी one है दोनों के लिए n की value यहाँ पर one हो जाएगी l की value यहां पर s l जो है इसके अंदर s है तो s के लिए l की value होती है zero L की value जो है S के लिए होती है 0 P के लिए होती है 1 D के लिप्डू और F के लिए 3 तो L की value आ गई इसके लिए 0 अब M की value तो इन दो elektrons के लिए M की value भी सेम होगी क्योंकि S सब शेल के अंदर हैं और S सब शेल की कोई orientation नहीं होती है spherical होता है तो M इसके लिए 0 हो जाएगा अब last quantum number आ जाता है S यानि spin quantum number तो अगर अगर अधर आप देहान दें तो एक का spin clockwise है और दूसरे का spin anticlockwise है यह जो half arrow है यह एक half arrow clockwise spin को represent कर रहा है जबकि दूसरा half arrow जो है यह anticlockwise spin को जाहर कर रहा है तो एक किसम की spin को हम plus half कहे ढिते हैं और दूसरे किसम का spin को minus half कहा जाते हैं दूसरे electron के लिए भी M की value 1 ही रहेगी, क्योंकि दूसरे electron इसी shell के अंदर है, L की value उसके लिए भी 0 ही रहेगी, क्योंकि S सब shell के अंदर ही है, M की value 0 रहेगी, क्योंकि S orbital spherical होता है, इसके कोई different orientations नहीं होती है, और जो spin है, दूसरे electron का spin anti-clockwise है, तो उसके लिए S की value हो minus half, इसके बाद हम last वाला rule देख लेते हैं, तो यहां पर आप लोगों को वाज़े हो गया है, कि किसी भी तो electrons के लिए, यह चारो की चारो quantum numbers सेम नहीं हो सकते, अगर 3 quantum numbers सेम हो है, तो 4 quantum number ज़रूर डिफरेंट होगा, और यह वाला जो rule है, पाली इक्स्प्लियेंट प्रिं यहां पर पड़ावा है, तो जब तक यह रिजिस्टर यहां पर पड़ावा है, तो जब तक यह रिजिस्टर यहां पर पड़ावा है, कोई चीज इसकी जगह पर हम नहीं रख सकते, कोई चीज इसकी जगह पर तभी आएगी, जब इस रिजिस्टर को यहां से हटाया तो कोई भी किसी भी एलक्ट्रोन की चारो की चारे वेलियों सेम नहीं हो सकती तो इसके बाद हम लास्ट वाला रूल देख लेते हैं जो के है हुन्स रूल उन्स रूल उन्स रूल क्या कहता है कि इफ डीजेनरेट और्बिटल्स आर अवैलेबल डीजेनरेट और्बिटल्स आर अवैलेबल देन अलेक्ट्रोंस वोड लाइक वोड लाइक वोड लाइक तो लिफ एं लिफ एं सेपरेट और्बिटल्स सेपरेट और्बिटल्स विद सेम स्पिल सेम स्पिल जैसे जीजेनरेट और्बिटल्स का मतलब होता है कि हैविंग सेम एनरजी having same energy यानि अगर energy orbitals की same हो अब हम oxygen के लिए देख लेते हैं तो oxygen के अंतर 8 electron होते हैं इसके electronic configuration हो जाएगी 1s2, 2s2 2p 2p4 2p4 हो जाएगा तो इसको अगर हम ऐसे लिखें यह 1s वाला orbital है 2s वाला और p जो orbital है उसके तीन orientations होते हैं px, py and pz तो यह दो electron तो इसके अंदर आ जाएगे यह दो इसके अंदर अपी के अंदर चार electron हैं तो चार electron को आपने पहले सब के अंदर एक-एक फिल करना है और फिर एक बच किया है तो अब डबल कर देना है यानि electron पहले सब के अंदर सिंग्ली फिल होंगे और फिर सब के अंदर हेक जैसे फिल होगे तो फिर तब डबलिंग होगी तो यह था हुंड सुरूर झा Civ कज़ कि अंदर झान की झाल झाल